A & T videos में आपका बहुत बहुत स्वागत। आज इस वीडियो ट्यूटोरियल में वोटर हेल्पलाइन ऐप की सहायता से किसी भी पहचान पत्र की जानकारी को अपडेट करना सीखेंगे। यदि आपके पहचान पत्र में नाम, photograph, address, date of birth या अगर आप इसमें मोबाइल ऐड करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको उसको अपडेट करना होगा। वोटर हेल्पलाइन की सहायता से किसी भी पहचान पत्र को अपडेट करना बहुत आसान है। वोटर हेल्पलाइन ऐप में आप न केवल संशोधन कर सकते हैं बल्कि सभी प्रकार के आवेदन जैसे कि नया नाम जोड़ना, नाम काटना, डुप्लीकेट वोटर आईडी कार्ड की एप्लीकेशन इत्यादि आप इसकी सहायता से आवेदन कर सकते हैं। आवेदन को आप ट्रैक भी कर सकते हैं। जी हाँ, जब आप आवेदन भरेंगे एक रेफरेंस नंबर आपको जनरेट किया जाएगा। उस रेफरेंस नंबर की सहायता से इस एप्लीकेशन में दिए गए फीचर की हेल्प को लेकर आप आवेदन को ट्रैक कर सकते हैं और पता कर सकते हैं कि आपका आवेदन एक्सेप्ट हुआ, रिजेक्ट हुआ या किस स्टेट पर वो लंबित है। इसके अतिरिक्त आप इस एप्लीकेशन की सहायता से अपने बीएलओ और पोलिंग ऑफिसर्स जैसे कि ईआरओ कार्यालय, तहसीलदार कार्यालय के नंबर अथवा वहाँ के अधिकारियों के संपर्क आप यहाँ से निकाल सकते हैं। इसके अतिरिक्त इसमें एक बहुत ही खास व्यवस्था की गई है। आप अपने घर अपने घर से और पोलिंग बूथ तक की लोकेशन को गूगल मैप की सहायता से सेट कर सकते हैं। जी हाँ, इसके अलावा इसमें अन्य कई सारे फीचर्स हैं जिनका उपयोग आप वोटर हेल्पलाइन ऐप की सहायता से कर सकते हैं। यानी कि एक वोटर के लिए कौन-कौन सी सूचनाएँ ज़रूरी है, कौन-कौन से फीचर्स ज़रूरी हैं, वो सारे फीचर्स इस एप्लीकेशन में दिए गए हैं। तो आइए शुरू करते हैं कि किस प्रकार से एक वोटर आईडी कार्ड में संशोधन किया जाता है। वोटर हेल्पलाइन ऐप को आप गूगल प्ले स्टोर की सहायता से आसानी से अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके लिए आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाना है। गूगल प्ले स्टोर पर आपको वोटर हेल्पलाइन कीवर्ड आपको सर्च बॉक्स में टाइप करना है, जो कि मैंने पहले से कर रखा है। आपको वोटर हेल्पलाइन ऐप के ऑफिशियल जो ये लोगो है, इस वाले एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। एप्लीकेशन इंस्टॉल करने पर आपको ओपन के बटन पर टैप करना है। ओपन के बटन पर टैप करने पर आपको इस प्रकार की स्क्रीन दिखाई जाएगी। यहाँ पर लॉगिन करने के लिए मोबाइल नंबर और पासवर्ड की आवश्यकता होती है। यदि आपने वोटर हेल्पलाइन ऐप में पहले से रजिस्ट्रेशन करा रखा है तो आप अपने लॉगिन मोबाइल नंबर और पासवर्ड डालकर आप लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन यदि आप वोटर हेल्पलाइन पर आप पहली बार आए हैं तो आपको यहाँ पर न्यू यूजर जो ऑप्शन दिया हुआ है, इस ऑप्शन की सहायता से आपको अकाउंट क्रिएट करना होगा। इसके पिछले वीडियो में हमने एक नया EPIC card बनाना सीखा था, क्योंकि उस वक्त हमारे पास इपिक नंबर नहीं थे, इसलिए हमने स्किप लॉगिन ऑप्शन का उपयोग किया था। यदि आप यहाँ पर भी स्किप लॉगिन ऑप्शन का उपयोग करना चाहते हैं तो आप स्किप लॉगिन ऑप्शन की सहायता से अंदर डैशबोर्ड पर जा सकते हैं। पर क्योंकि हमारे पास अब एक एपिक नंबर आ चुका है तो हम यहाँ पर एक नया अकाउंट बनाना भी सीखेंगे। तो उसके लिए आपको न्यू यूज़र ऑप्शन पर टैप करना है। आपको मोबाइल नंबर डालकर सेंड ओटीपी की सहायता से मोबाइल नंबर ऑथेंटिकेशन करवा लेने हैं। उसके पश्चात आपको अपना ईमेल नंबर, ईमेल आईडी डालनी है, इपिक नंबर जो आपको अलॉट हुए हैं वो इपिक नंबर डालना है, पासवर्ड डालने हैं और कंफर्म पासवर्ड की सहायता से आपको अपना अकाउंट बना लेना है। क्योंकि मैंने मेरा अकाउंट पहले से बना रखा है तो मैं लॉगिन करता हूँ। लॉगिन करने के बाद आपको एप्लीकेशन के डैशबोर्ड पे ले आया जाएगा। इस एप्लीकेशन में कई सारे फीचर्स हैं। आपको उन सारे फीचर्स को एक्सेस करने के लिए एक्सप्लोरर नामक मेन्यू दी हुई है। इस एक्सप्लोरर नामक मेन्यू पे आप टैप करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर अलग अलग प्रकार के फीचर्स दिए हुए हैं। आप यहाँ से आ, अपना जो स्टेटस है वो चेक कर सकते हैं। आप किसी प्रकार की ग्रीवेंस आप जो है वो दर्ज कराना चाहते हैं दर्ज करा सकते हैं, स्टेटस चेक कर सकते हैं। आप डुप्लीकेट वोटर आईडी कार्ड कर का आवेदन कर सकते हैं, विभिन्न प्रकार के आवेदन आप भर सकते हैं। इसके अलावा आप लाइव रिजल्ट देख सकते हैं। तो एक वोटर से संबंधित जितनी भी सूचनाएं होती है वो सब आपको एक सिंगल एप्लीकेशन में दी गई है। आज हम एक एप्लीकेशन, आपकी जो वोटर आईडी कार्ड है उसमें संशोधन किस प्रकार किया जाता है उसके बारे में सीखेंगे। तो किसी भी वोटर आईडी कार्ड में संशोधन करने के लिए आपको फॉर्म नंबर आठ भरना होगा। फॉर्म नंबर आठ को भरने के लिए वोटर रजिस्ट्रेशन नामक ऑप्शन का उपयोग किया जाता है। आपको यहाँ पर टैप करना है। टैप करने पर आपको मेन्यू दिखाई जाएगी विभिन्न प्रकार के फॉर्म्स की। तो मैंने पहले ही बताया है कि एक संशोधन करने के लिए किसी भी EPIC कार्ड में अपडेशन करने के लिए फॉर्म नंबर आठ भरा जाता है। तो हम इस वाले ऑप्शन को उपयोग में लेंगे। फॉर्म नंबर आठ करेक्शन ऑफ एंट्रीज, इस वाले ऑप्शन पर आपको टैप करना है। उसके पश्चात आपकी नेक्स्ट स्क्रीन है वोटर हेल्पलाइन असिस्टेंट। यहाँ पर आपको लेफ्ट स्टार्ट बटन पर टैप करके आगे बढ़ जाना है। यहाँ पर एक सिचुएशन ऐसी आती है कि कई व्यक्ति, कई बी एल ओस, कई वोटर्स मुझसे पूछते हैं कि सर ये लेफ्ट स्टार्ट का बटन हमें हमारी मोबाइल की स्क्रीन पर दिखाई नहीं दे रहा है। तो ये आपके मोबाइल की फ़ॉन्ट सेटिंग की वजह से होता है। फ़ॉन्ट सेटिंग एनलार्ज हो तो आपको उसको रिड्यूस करना होगा। यह किस प्रकार किया जाता है इसका मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है, वो आप मेरे चैनल के वीडियो में जाके देख सकते हैं अथवा मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक आपको उपलब्ध करा दूंगा। तो यहाँ पे हमें करना है लेट्स स्टार्ट और आगे बढ़ जाना है। अब आपको जो मोबाइल नंबर आपने ऑथेंटिकेट करवाए थे वो आपको मोबाइल नंबर दोबारा यहाँ पर ऑथेंटिकेट करवाने हैं। तो यहाँ आपको ओटीपी की सहायता से मोबाइल नंबर ऑथेंटिकेट किए जाते हैं। मैं यहाँ पर मोबाइल नंबर डालूंगा। आपको मोबाइल नंबर वही डालने हैं जो आपने वोटर आईडी में ऐड करवाए हैं। सेंड ओटीपी पे आपको टैप करना है। ओटीपी आपको रिसीव्ड होगा। ओटीपी रिसीव्ड होने के बाद आपको ओटीपी यहाँ पर फिलअप करना है और उसको वेरीफाई कर देना है। वेरीफाई करने के बाद आपका मेन काम यहाँ से शुरू होता है। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है do you already have voter ID number? Yes, हमारे पास एक पहचान पत्र है, उसी को तो हम संशोधन करवा रहे हैं, तो हाँ yes I have a voter ID number, इसको यस रखना है और नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पर डालने हैं हमें हमें हमारे वोटर आईडी के क्रमांक। तो वोटर आईडी के क्रमांक आप यहाँ पर सही लिखें। अगर गलत वोटर आईडी क्रमांक आप यहाँ पर लिखेंगे तो डिटेल फेच नहीं होगी। तो हम यहाँ पर डालते हैं वोटर आईडी की संख्या।
उसके बाद आपको फेच डिटेल नामक बटन पर टैप करना है। फेच डिटेल बटन पर टैप करने पर आपको एक मैसेज दिखाया गया है। जी हाँ, यहाँ पर दिखा हुआ है we have find this record for your entered voter ID, अर्थात जो आपने वोटर आईडी संख्या डाली है वो सही है और उसे डेटाबेस से मिलान कर लिया गया है। यहाँ पर आपको कर देना है प्रोसीड। जी हाँ, नीचे जो ये बटन दिया हुआ है आपको प्रोसीड का, यहाँ पर आपको कर देना है प्रोसीड। अब आपको एक प्रीव्यू दिखाया गया है, अर्थात आपने जो इपिक नंबर लिखे हैं क्या वो आपके ही हैं। कई बार गलती से किसी अंक में गलती होने की वजह से किसी अन्य व्यक्ति का भी EPIC card खोल सकते हैं, तो ऐसा ना हो, आप एक बार इंश्योर कर लें कि आपने जो इपिक नंबर लिखे हैं वो आपके ही हैं। आप जिसमें संशोधन करना चाहते हैं क्या ये वही इपिक नंबर है, क्या वही डिटेल्स है। अगर आपने इंश्योर कर लिया तो यहाँ पे आपको करना है नेक्स्ट। नेक्स्ट करने पर आपको दिखाए जा रहे हैं यहाँ पर वो ऑप्शंस जिनको आप बदल सकते हैं: नाम, photograph, EPIC number, address, date of birth, age, name of relative, gender, type of relation. तो इन सारी सूचनाओं को आप बदल सकते हैं। अब इस स्क्रीन की कुछ विशेषताएं हैं, कुछ हिडन फीचर्स हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप नाम और रिलेटिव के नाम के साथ एड्रेस नहीं बदल सकते। जी हाँ, देखिए, जैसे ही मैंने नाम वाले ऑप्शन पे और रिलेटिव वाले ऑप्शन पे मैंने टैप किया तो आप देखेंगे एड्रेस वाले जो चेक बॉक्स है उसको डिसेबल कर दिया गया है। ठीक इसी के विपरीत यदि हम यूँ समझें कि एड्रेस के साथ अगर मैं एड्रेस वाले ऑप्शन को टैप करता हूँ, यानी कि मैं एड्रेस बदलना चाहता हूँ, नाम भी बदलना चाहता हूँ, तो आप देखेंगे कि जैसे ही मैंने एड्रेस पे टैप किया, आप नाम, ये देखिए, ये देखिए नाम वाले जो ये नाम वाला जो आपका जो खाना है, नाम वाला जो आपका चेक बॉक्स है, इसको डिसेबल कर दिया गया है। ठीक इसी प्रकार आप नीचे चलेंगे तो जो नेम ऑफ रिलेटिव है, आपके संबंधी का नाम, उसको भी आप जो है अपडेट नहीं कर सकते। अर्थात कहने का तात्पर्य ये है कि नाम और संबंधी के नाम के साथ आप एड्रेस में बदलाव नहीं कर सकते, और ठीक इसके विपरीत अगर आप एड्रेस बदलना चाहते हैं तो आप फिर नाम और संबंधी का नाम नहीं बदल सकते। तो आपको अब अपनी प्राथमिकता सेट करनी होगी कि आपको एड्रेस बदलना ज़्यादा ज़रूरी है या नाम बदलना ज़्यादा ज़रूरी है। इसी के साथ इस इंटरफेस की एक और विशेषता है, एक और हिडन फीचर है। आप एक बार में तीन से अधिक सूचनाएं यहाँ पर अपडेट नहीं कर सकते। मान लीजिए एज ए डेमो नाम, photograph, date of birth, date of birth और जेंडर, इस तरह से मैंने चार पांच सूचनाएं, मान लीजिए टाइप ऑफ रिलेशन भी मैंने ले लिया, तो इस तरह से मैंने चार पांच सूचनाएं अपडेट के लिए चेक मार्क कर दी। अब मैं करता हूँ नेक्स्ट। यहाँ पे देखिए एक मैसेज आपको दिखाया जा रहा है, ये पढ़िए, only three entries can be corrected. आप एक बार में एक फॉर्म के अंदर तीन प्रविष्टियाँ ही सही कर सकते हैं। तो अगर आपको लगता है कि मेरा नाम भी गलत है, मेरे जो संबंधी हैं, मेरे फादर हैं, जो मेरे हस्बैंड हैं, उनका नाम भी गलत है, आपका फोटोग्राफ भी गलत है, आपका एड्रेस भी गलत है, या तीन से अधिक प्रविष्टियाँ आपको ऐसी लगती हैं कि गलत हैं, तो आपको तीन मुख्य प्रविष्टियाँ जो आपकी टॉप प्रायोरिटी की हैं, जो आप संशोधन करना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, उन्हें आपको सेलेक्ट करना होगा और उन्हीं पे आपको यहाँ पे चेक मार्क लगाना होगा। तो यहाँ पे हम इस एप्लीकेशन की सहायता से नाम, फोटोग्राफ और डेट ऑफ बर्थ को बदलना सीखेंगे। आप चाहें तो अगर आपकी एक ही प्रविष्टि अशुद्ध है तो आप चाहें तो एक चेक मार्क की सहायता से भी आगे बढ़ सकते हैं। दो प्रविष्टियाँ गलत है, नाम और फोटोग्राफ में गलती है, तो आप दो प्रविष्टियाँ को चेक मार्क करके भी आप आगे बढ़ सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, नाम और फोटोग्राफ को बदलना चाहता हूँ और उन, उनको सेलेक्ट करने के बाद उन चेक बॉक्स पर राइट का निशान लगाने के बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट बटन पर टैप कर देना है। अब जो सूचनाएं आप अद्यतन करना चाहते हैं उनकी प्रविष्टियाँ, सही प्रविष्टियाँ आपको यहाँ पर करनी होगी। आपको नेम, आप जो सही नेम लिखना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे प्रविष्ट करना है। पहला वाला जो टेक्स्ट बॉक्स है वो इंग्लिश के लिए है, आप यहाँ पे इंग्लिश में अपना नाम टाइप करेंगे। नीचे वाला जो टेक्स्ट बॉक्स है नेम इन रीजनल, ये हिंदी भाषा के लिए है या आपने जो भी एप्लीकेशन की सेटिंग कर रखी है उस भाषा के लिए। आप जैसे यहाँ पर टाइप करेंगे ये ऑटोमेटिक ट्रांसलेशन करके आपका हिंदी में नाम फिलअप कर देगा। ये देख लीजिए मेरा हिंदी में नाम यहाँ पर आ चुका है। सरनेम, आप जो भी नाम के साथ सरनेम लगाते हैं वो आपको यहाँ पर भरना होगा। कई EPIC कार्ड ऐसे थे पहले जिनमें सरनेम नहीं हुआ करता था, तो आप अगर सरनेम अब जुड़वाना चाहते हैं तो भी आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। ठीक उसी प्रकार सरनेम में भी रीजनल लैंग्वेज में जो है हिंदी ऑटोमेटिक होकर आ जाएगी। अब हम बात करते हैं डेट ऑफ बर्थ की। हमने डेट ऑफ बर्थ को भी चेंज करवाने के लिए सेलेक्ट किया था। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट को बदलने के लिए टेक्स्ट बॉक्स नहीं दिया गया है, एक कैलेंडर आपको प्रोवाइड कराया गया है। इस कैलेंडर को सेट करना बहुत आसान है। कई बी एल ओस का, कई एप्लीकेंट का मेरे पास मैसेज आता है कि सर हम, हम यहाँ पर ईयर चेंज नहीं कर पा रहे, सर हम यहाँ पर हमारी डेट ऑफ बर्थ को सही सेट नहीं कर पा रहे। इस कैलेंडर को सेट करने की एक ट्रिक है। जी हाँ, आपको क्या करना है, सबसे पहले कैलेंडर का ईयर सेट करना है। डेमो के रूप में हम ले लेते हैं कि मान लीजिए हमें तीन अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे वाला जो डेट ऑफ बर्थ है वो सेट करना है। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले ईयर सेट करेंगे। ईयर कहाँ पे है, इसमें इस जगह कैलेंडर के टॉप मोस्ट कॉर्नर पे आपको क्या करना है, दो हज़ार तीन जहाँ लिखा हुआ है वहाँ पर टैप करना है। अब आप देखेंगे यहाँ पर ईयर्स की लिस्ट आ गई है। तो हमारा ईयर जो था, जो हमें डेट ऑफ बर्थ सेट करनी है वो है उन्नीस सौ नब्बे, तीन अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे। तो मैं उन्नीस सौ नब्बे पे टैप करूँगा। अब यहाँ पे आ गया है हमारा कैलेंडर जनवरी उन्नीस सौ नब्बे का, परंतु हमारा जो मंथ है वो है अप्रैल। तो हमें अप्रैल के महीने पे सेट होना पड़ेगा। तो अप्रैल के महीने पे जाने के लिए यहाँ पर दो बटन दिए गए हैं, नेक्स्ट और प्रीवियस का। हमें इनकी सहायता लेनी होगी। तो क्योंकि ये जनवरी है, फरवरी, मार्च और अप्रैल, जी ये अप्रैल आ गया। अब आपको सेट करनी है डेट। सबसे लास्ट में आपको सेट करनी है डेट। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, तीन तारीख है कि जो भी आपकी डेट हो उस पर आपको टैप करना है।
उसके बाद आपको क्या करना है, एक बार करना है क्रॉस चेक। जी हाँ, कैलेंडर का जो टॉप कॉर्नर है यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है अब एक डेट तीन अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे। जी हाँ, ये सही सेट हो चुकी है, तो हम क्या करेंगे, ओके कर देंगे। लेकिन अगर ये गलत है, सूचना गलत है, तो कहीं ना कहीं आपने सेट करने में गलती कर दी, तो आप इसको ढंग से सेट कीजिए, ये आसानी से हो जाता है। अब हम करेंगे कैलेंडर को ओके। आप टेक्स्ट बॉक्स में भी वेरीफाई कर सकते हैं। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ वाला जो कॉलम है उसमें लिखा हुआ आ रहा है तीन अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे। एंटर your mobile number, ये हमने ओटीपी की सहायता से वेरीफाई करा चुके हैं। मैं फिर कहना चाहता हूँ, आप यहाँ पर वही मोबाइल नंबर इंदराज करें जो आप अपने EPIC कार्ड के साथ ऐड करवाना चाहते हैं। इस मोबाइल नंबर की सहायता से आप इलेक्ट्रॉनिक EPIC कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। आपको समय समय पर मैसेज आएगा कि आपका जो संशोधन का जो आपने जो एप्लीकेशन डाली है वो किस स्टेटस पर अटकी हुई है या किस स्टेटस तक पहुंच चुकी है, तो मोबाइल नंबर आप सही डालें। उसके बाद हमने फ़ोटो भी चेंज करने का आवेदन किया था। फ़ोटो चेंज करने के लिए भी हमने वहाँ पे चेक मार्क लगाया था। फ़ोटो चेंज करने के लिए आपको दिया हुआ है upload picture button. Upload picture button पे हम टैप करेंगे। फ़ोटो चेंज करने के लिए आपको दो माध्यम दिए गए हैं, कैमरा और गैलरी। अगर आप फ़ोटो कैमरा की सहायता से खींचना चाहते हैं तो आप कैमरा से ले सकते हैं, और अगर आपने फ़ोटो गैलरी में सेव कर रखा है तो आप गैलरी में से अपने फ़ोटो को सेट कर सकते हैं। फोटोग्राफ के बारे में ईसीआई का एक गाइडलाइन है, वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। ईसीआई से तात्पर्य है election commission of India. ECI ये कहती है कि फोटोग्राफ साफ सुथरा और रंगीन होना चाहिए। फोटोग्राफ के पीछे कोई ऑब्जेक्ट नहीं होना चाहिए, जैसे कोई पेड़, कोई भद्दा चित्र, कुछ भद्दे अपशब्द लिखे होने नहीं होने चाहिए। कई बार आपने आवेदन किया हो, ऑनलाइन आवेदन किया हो, ई मित्र के माध्यम से, कंप्यूटर के दुकान के माध्यम से आपने आवेदन किया हो, विभिन्न प्रकार के पोर्टल्स के माध्यम से आवेदन किया हो, लेकिन आपका ऐप जो वोटर आईडी कार्ड का जो फोटो है वो बदल कर नहीं आता। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं हम, हम फोटोग्राफ सही नहीं लगाते। कहीं ना कहीं हमारे फोटोग्राफ के पीछे पेड़ दिख रहा है या कुछ ऐसी दीवार दिख रही है का या कोई भवन दिख रहा है, तो वो नहीं होना चाहिए। जिस प्रकार से हम पासपोर्ट साइज का फोटो खिंचवा कर लाते हैं, उसी प्रकार का हमें एक सिंपल सफर फोटो यहाँ पर ऐड करना है। तो हम गैलरी से के सहायता से फोटो ऐड करेंगे। गैलरी में जाएंगे, ये आपके फोटो और मीडिया को एक्सेस करने के लिए आपसे परमिशन मांग रहा है, इसे अलाउ कर दें। तो गैलरी में मैं यहाँ पर अपना फ़ोटो ऐड करूँगा। ये मैंने मेरा फ़ोटो ऐड कर दिया है। यहाँ पर फ़ोटो को ऐड करने के लिए आपको प्रीव्यू दिखाया जा रहा है। यहाँ पर इस राइट बटन की सहायता से आपको इस फोटो को यहाँ पर ऐप में सेट करना है। यहाँ पर आपको एक चीज़ इंश्योर कर लेनी है कि जो ये आपका प्रो, प्रोफाइल पिक का जो प्रीव्यू है वो आ जाना चाहिए। अगर ये आ चुका है तो आप समझ जाएं कि एप्लीकेशन ने आप ये।
यहाँ पर हमने फ़ोटो इंश्योर कर लिया, फ़ोटो लग चुका है। अब हम आगे बढ़ेंगे। अब अगला ऑप्शन है proof for change of name, अर्थात यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट अटैच करना है। जिस आधार पर, यानी कि जिस डॉक्यूमेंट के आधार पर आप अपना नाम बदलाना चाहते हैं उसको आपको अटैच करना होगा। अगर डॉक्यूमेंट आपके सामने है तब आप उसका कैमरा के ऑप्शन की सहायता से फ़ोटो ले सकते हैं, लेकिन अगर आपने कैमरा, अगर आपने उसका फ़ोटो ले रखा है तो आप गैलरी की सहायता से उस डॉक्यूमेंट को अटैच कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं डॉक्यूमेंट को अटैच करूँगा। यहाँ पर मैं अपने आधार कार्ड की सहायता से अपना नाम बदलाना चाहता हूँ तो मैं अपने आधार कार्ड को यहाँ पर अटैच करूँगा। आधार कार्ड का एक्स्ट्रा स्पेस आपको हटाने के लिए कॉर्नर्स की सहायता से आपको उसको छोटा करना है और टॉप मोस्ट कॉर्नर पर दिए गए राइट के बटन की सहायता से आपको उसको सबमिट कर देना है। यहाँ पे आपको प्रीव्यू नहीं दिखाया गया है। जी हाँ, इस बात पर ध्यान दें, यहाँ पे आपको प्रीव्यू नहीं दिखाया गया है, यहाँ पर केवल फाइल का नाम आपको दिखाया गया है। अगर यहाँ पर फाइल का नाम आपको दिखाई दे जाता है तो आपको समझना है कि एप्लीकेशन के द्वारा आपकी फाइल एक्सेप्ट कर ली गई है। आगे बढ़ते हैं, एप्लीकेशन को आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आपको देखेंगे select date of birth document. अब अर्थात हमने डेट ऑफ बर्थ बदलाने के लिए भी आवेदन किया है इसी फॉर्म में, तो हमें डॉक्यूमेंट अटैच करना होगा कि किस बेस पर आप अपनी डॉक्यू अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है उसको आप वेरीफाई करवाना चाहते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें मेन्यू में से उस डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करना है जिसकी सहायता से हम हमारी डेट ऑफ बर्थ को वेरीफाई कराना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर आधार कार्ड की सहायता से ही अपनी डेट ऑफ बर्थ को वेरीफाई कराना चाहूँगा। तो मैंने आधार कार्ड वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया है। उसके पश्चात आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो अपलोड बटन पर टैप करते हैं। अपलोड बटन पर टैप करने के बाद वही आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं। आपके सामने डॉक्यूमेंट अगर सामने है आप कैमरा से फोटो खींच सकते हैं, अगर आपने गैलरी में रख रखा है तो आप गैलरी से ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर गैलरी की सहायता से अपने आधार कार्ड को यहाँ पर सेलेक्ट करूँगा। तो ये मैं मेरा आधार कार्ड सेलेक्ट कर लिया है। आपको जो है डॉक्यूमेंट का साइज़ कम करने के लिए इसको क्रॉप करना होगा। क्रॉप करने के लिए जो कॉर्नर दिए हुए हैं डॉक्यूमेंट के चारों ओर, आपको उसकी सहायता से उसे छोटा करना है और टॉप मोस्ट राइट बटन पर आपको टैप करके उसे सेट कर देना है। यहाँ पर भी आपको डॉक्यूमेंट का प्रीव्यू नहीं दिखाया गया है, केवल फाइल का नाम दिखाया गया है। ये देख लीजिए, ये फाइल का नाम आपका यहाँ पर आ चुका है। आपको इन दोनों ही जगहों पर फाइल का नाम दिखाया गया है। अगर दोनों ही जगहों पर फाइल का नाम आ जाता है तो आप, आप निश्चिंत हो जाइए कि आपकी फाइल को एप्लीकेशन द्वारा एक्सेप्ट कर लिया गया है। अब हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर अब करना है आपको नेक्स्ट। नेक्स्ट करने पर आपको नेम ऑफ एप्लीकेंट में अपना नाम लिखना है, अर्थात आप जिस भी एप्लीकेंट का आप संशोधन कराने जा रहे हैं उसका आपको यहाँ पर नाम लिखना है। तो यहाँ पर हम आवेदक का, यानी कि जिस भी EPIC कार्ड में आप संशोधन कराने जा रहे हैं उस आवेदक का नाम लिखना है। प्लेस, प्लेस में आपको अपने गांव या अपने सिटी का नाम लिखना है। तो यहाँ पर आपको लिख, सही नाम लिख देना है और उसके बाद आपको कर देना है डन। डन करने पर आपको एक प्रीव्यू उपलब्ध कराया जाएगा। यह प्रीव्यू दो सेक्शन में बटा हुआ है।
आप देखेंगे ये जो पहला सेक्शन है, ये सेक्शन है आपकी डेटाबेस में पहले से दर्ज एंट्रीज। इसके अतिरिक्त आप देखेंगे, थोड़ा प्रीव्यू को ऊपर लेंगे तो ये जो सेक्शन है, ये सेक्शन है आपका जो आप एंट्रीज करेक्शन कराना चाहते हैं। यहाँ पे आप कैसे समझेंगे, आप ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है द करेक्ट पर्टिकुलर्स, ये जो लाइन लिखी हुई है the correct particulars in entry to be corrected are as below, यानी कि आप अपना नाम बदलाना चाहते थे, आप डेट ऑफ बर्थ बदलाना चाहते थे, फोटो का यहाँ पर प्रीव्यू नहीं दिखाया गया है यहाँ, तो आप इंश्योर कर लें कि जो प्रविष्टियाँ मैंने की है वो सही है, हिंदी में रूपांतरण सही होके आया है, डेट ऑफ बर्थ सही सेट हो गई है, तो आप यहाँ पर आपको कन्फर्म बटन पर टैप कर देना है। तो हमारे सब कुछ प्रविष्टियाँ सही है, हम कन्फर्म बटन पर टैप करेंगे। कन्फर्म बटन पर टैप करने के पश्चात आपको एक मैसेज दिखाया जाएगा। जी हाँ, यह मैसेज आपको ऐसे ही ओके करके पास नहीं कर देना है, इसे आपको यहाँ पर रुकना है और इसमें दिए गई रेफरेंस आईडी को आपको अपने नोटबुक में नोट कर लेना है। जी हाँ, आपके द्वारा ये जो रेफरेंस आईडी जनरेट हुई है, एप्लीकेशन के द्वारा जो ये रेफरेंस आईडी दी गई है, बहुत ही काम की है। इस रेफरेंस आईडी की सहायता से ही आप अपनी इस आवेदन को ट्रैक कर पाएंगे। आप ट्रैक करने के दौरान देख रहे हैं कि किसी एक ही स्टेट पर ही अटकी हुई है, तो आप ईआरओ कार्यालय में, तहसीलदार या एसडीएम कार्यालय में जाकर आप पता कर सकते हैं, लेकिन वहाँ भी आपको इस रेफरेंस आईडी की आवश्यकता होगी। तो आप रेफरेंस आईडी को इस ऑप्शन को ओके करने से पहले एक बार आप इसे लिख लें ताकि आपकी एप्लीकेशन आप ट्रैक कर सकें। आपने रेफरेंस आईडी को लिख लिया, अब उसके पश्चात आप इस मैसेज को कर दें ओके। ओके करने पर आपको एप्लीकेशन के डैशबोर्ड पर ले आया जाएगा। तो इस प्रकार आप किसी भी वोटर का या अपने परिवार में अन्य किसी भी व्यक्ति का आप एंट्रीज में करेक्शन कर सकते हैं। Thank you.